हेलो दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि ABC card कैसे बनाया जाता है, इसे ऑनलाइन बनाने का सही तरीका क्या है, इसे बना करके आपको मैं live step by step guide के साथ दिखाने वाला हूं, जिसे देखने के बाद आप भी घर बैठे ऑनलाइन से ABC card को बिना किसी परेशानी से बना सकते हैं। तो आइए बिना देर किए video को शुरू करते हैं और जानते हैं इसका live process step by step guide के साथ। दोस्तों, ABC card को बनाने के लिए आपको सबसे पहले इसकी official website A B C dot G O V dot in की वेबसाइट पर आना है, जिसका इंटरफेस कुछ इस तरह का दिखता है। इसका लिंक आपको video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे आपको My Account का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद स्टूडेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिससे कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। इसमें सबसे पहले आपको Sign up करना है, तो यहाँ पे नीचे में आपको न्यू यूज़र के बगल में Sign up का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। जिसके बाद यहाँ सबसे ऊपर में आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, जो कि आपके आधार में लिंक है, वही मोबाइल नंबर को आप डालें और फिर जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिससे आपके इसी नंबर पे एक वन टाइम पासवर्ड आएगा, उसे आपको इंटर ओटीपी वाले ऑप्शन पर डालना है और उसके नीचे आई वेरीफाई ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और फिर उसके नीचे में आपको फुल नाम का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपके आधार में जो भी पूरा नाम है वही नाम को आप यहाँ पे डालें। और फिर उसके नीचे डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे D D M M Y Y Y Y वाले ऑप्शन में आप दिन, महीना और साल को अच्छी तरह से डालें जो आपके आधार में है। और फिर उसके नीचे सेलेक्ट जेंडर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपना जेंडर को सेलेक्ट कर लें। और फिर यहाँ पे यूज़र नेम का ऑप्शन मिलता है, इसमें आपको अपने हिसाब से आप जो भी अपना यूज़र नेम रखना चाहते हैं उसे आप यहाँ पे रख सकते हैं, जो कि अंग्रेजी के छोटे अक्षरों में होना चाहिए। और उसके नीचे पिन वाले ऑप्शन में आपको कम से कम छः अंकों की एक नंबर का पिन रखना है, जिसमें ज़ीरो से लेके नाइन तक आप नंबर को यूज कर सकते हैं। और उसके नीचे कंफर्म वाले ऑप्शन में भी आपको वही नंबर को यहाँ पे डालना है। और उसके नीचे आपको एक चेक बॉक्स मिलेगा आई कंसेंट वाले ऑप्शन में टर्म एंड कंडीशन के, उसमें आप क्लिक करें और फिर वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। जिसके बाद कुछ इस तरह का एक पेज ओपन होगा और उसमें आपको सबसे नीचे में यहाँ पे आधार नंबर का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको अपना आधार नंबर डालना है और फिर वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिससे आपके आधार में रजिस्टर मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा, उसे आपको यहाँ पे डालना है और फिर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और कुछ देर तक वेट करना है, जिससे ये वाली कंसेंट की फॉर्म ओपन होगा।
और इसमें आपका आधार कार्ड वाले ऑप्शन में ऑटोमेटिक टिक रहेगा और उसके नीचे डिजी लॉकर ड्राइव वाले ऑप्शन में भी आप टिक करना चाहते हैं तो कर सकते हैं या फिर इसे छोड़ भी सकते हैं। और फिर सबसे नीचे यहाँ पे आपको कंसेंट वैलिडिटी डेट का ऑप्शन मिलेगा, टुडे प्लस थर्टी डे आ रहा है। इसे आप अपने हिसाब से बढ़ा या घटा सकते हैं। आप जितने दिनों का इसमें कंसेंट करना चाहते हैं अपने हिसाब से उसे चूज कर लें। और उसके नीचे आपको पर्पस वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और यहाँ से आप किस पर्पस से ABC ID बना रहे हैं उसे यहाँ से सेलेक्ट करना है। और फिर उसके बाद येलो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और थोड़ी देर तक वेट करें। और उसके बाद यहाँ पे I am student eight के नीचे में आपको सेलेक्ट यूनिवर्सिटी कॉलेज बोर्ड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करें, जिससे यहाँ पे आपको बहुत सारे कॉलेज और यूनिवर्सिटी का नाम आ जाएगा। तो यहाँ ऊपर वाले ऑप्शन में आप जिस भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी को सर्च करना चाहते हैं उसका नाम लिखें, तो उसके नीचे में आपको उससे संबंधित कॉलेज या यूनिवर्सिटी का नाम दिख जाएगा, उसे आप सेलेक्ट करें। और उसके नीचे आपको एडमिशन ईयर का ऑप्शन मिलेगा, आप अपने एडमिशन के ईयर को यहाँ से सेलेक्ट कर लें। फिर आइडेंटिटी टाइप वाले ऑप्शन में आपको roll number, registration number, enrolment number, new admission का ऑप्शन मिलेगा। इसमें से जो भी आपके पास उपलब्ध है उसे आप सेलेक्ट करें। यदि न्यू एडमिशन है तो न्यू एडमिशन को सिलेक्ट कर लें और फिर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिससे थोड़ी ही देर में आपका ABC स्टूडेंट अकाउंट क्रिएट हो जाएगा और आपका ABC ID यहाँ पे आपको दिख जाएगा। उसके नीचे में आपको गो टू डैशबोर्ड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे देखिए हेलो के साथ आपका नाम आ जाएगा और टोटल आपका एकेडमिक क्रेडिट पॉइंट अभी आपका जीरो शो होगा। और यहाँ से आपका Academic Bank of Credit और ABC ID तथा नाम आपका दिख जाएगा। और यदि आप इसका ABC card को download करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपने डिजी लॉकर में लॉगिन होना होगा। इसका वेबसाइट है digilocker dot G O V dot in. इसका भी लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे Sign up और साइन इन का ऑप्शन मिलता है। तो इसमें आपका अभी शुरू में जो आपने Sign up किया था उसी के क्रेडेंशियल के साथ आप इसमें लॉगिन हो सकते हैं। तो साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिससे यहाँ पे साइन इन करने के लिए आपको मोबाइल तथा आधार या यूज़र नेम का ऑप्शन मिलता है। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पे मोबाइल का यूज़ करके साइन इन करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन में अपना मोबाइल नंबर डाल लेता हूँ जो मैंने Sign up करते वक्त दिए थे, और फिर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, जिससे यहाँ पे सिक्स डिजिट की सिक्योरिटी पिन मांगा जा रहा है जो कि Sign up करते वक्त आपने दिए थे। उसी पिन को आप यहाँ पे डालें और साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिससे आपके उसी मोबाइल नंबर पे एक वन टाइम पासवर्ड आएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे डालना है और फिर सबमिट पर क्लिक करना है और थोड़ा देर तक आपको वेट करना है तो आप डिजी लॉकर में लॉगिन हो जाएंगे। और इसमें लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पे देखिए your issued document में ABC ID card का ऑप्शन दिख रहा है। यदि ये वाला ऑप्शन आपको नहीं दिखा तो यहाँ पे आपको सेकंड नंबर में इशूड डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके आप ABC card वाले ऑप्शन को खोज सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पे फ्रंट में ही दिख जा रहा है, इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा थोड़ा देर तक आपको वेट करना है। यहाँ पे देखिए आपका ABC ID card दिख जाएगा और यहाँ पे आपको ऊपर में download तथा प्रिंट करने का ऑप्शन मिल रहा है। इसे यदि आप चाहे तो download या प्रिंट जो भी आप करना चाहे उसे कर सकते हैं। आपका ABC card बन करके तैयार है। तो दोस्तों यह था ABC card को ऑनलाइन बनाने तथा download करने का पूरा Process. कैसा लगा आपको यह वीडियो आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं और अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तथा नोटिफिकेशन बटन को ऑन करना नहीं भूलें ताकि हमारे और भी नए नए वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में। वीडियो को पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।